हेलो दोस्तों, Articles Introduction का ये वीडियो ExamFear डॉट कॉम की तरफ से। अब एग्जाम से कोई डर नहीं। इस लेसन में हम ये सारे टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। Introduction, where do we use a and the, usage of a versus an, usage of the, where do we not use articles, where do we repeat articles. तो Articles में हम बेसिकली पढ़ेंगे क्या? तो इसके लिए सबसे पहले हम देखते हैं कि किस तरह के एग्जाम्पल्स हैं जिसमें हम कई बार कंफ्यूज होते हैं। जैसे कि अगर आपको कहना हो कि मुझे डॉक्टर को विजिट करना था, तो आप क्या कहेंगे? I wanted to visit the doctor और I wanted to visit a doctor, क्योंकि दोनों ही लगभग सही लग रहे हैं, सुनने में दोनों ही करेक्ट लग रहे हैं, लेकिन दोनों सेंटेंसेस में फ़र्क है। अगर मैं कहूँ I wanted to visit a doctor और अगर मैं कहूँ I wanted to visit the doctor, दोनों सेंटेंसेस के मीनिंग में फ़र्क है। तो हम यही आज इस लेसन में जानेंगे कि ए कहाँ पे यूज़ करते हैं और द कहाँ पे यूज़ करते हैं। इसके अलावा और एग्जाम्पल देखते हैं, please come after an hour या फिर please come after a hour. दोनों में से कौन सा सही है? ऑब्वियसली इस केस में एक सही है और एक गलत है, लेकिन कौन सा सही है और कौन सा गलत है ये कैसे पता चलेगा? ये हमें तभी पता चलेगा जब हमें इस बात की नॉलेज हो कि ए, एन और द ये तीनों वर्ड्स को कहाँ डालते हैं और कैसे डालते हैं और इनके क्या रूल्स हैं। तो इस लेसन में हमारा ऑब्जेक्टिव है इन तीनों वर्ड्स के करेक्ट यूसेज को समझना। तो तीन वर्ड्स कौन से हैं? ए एंड the. तो अब मेरे ख्याल से आपने आइडिया लगा लिया होगा कि Articles क्या होते हैं। तो बेसिकली ये जो तीन शब्द हैं, ए, एन और द, इन तीनों को हम कहते हैं Articles. तो इन सिर्फ आप आप सोच रहे होंगे कि भाई सिर्फ तीन वर्ड्स के लिए हमने एक सेपरेट सेगमेंट बना दिया है Grammar का। हाँ बिल्कुल, क्योंकि ये जो तीन वर्ड्स हैं ये हर सेंटेंस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आप नोटिस करके देखिएगा, जब भी आप English बोलते हैं हर एक सेंटेंस में आप मोस्ट ऑफ the time इन तीनों में से कोई ना कोई वर्ड ज़रूर यूज़ करते हैं और इनका बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस भी होता है। तो ये Articles को हम किसी भी सेंटेंस में कहाँ पे प्लेस करते हैं? They are placed before nouns. हम हमेशा Articles को नाउन के पहले लगाते हैं। अब देखने वाली बात ये है कि कौन से नाउन से पहले कौन सा वाला आर्टिकल लगेगा, कौन सा आर्टिकल लगने से सेंटेंस का मीनिंग कैसा होता है, यही सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं। पहले तो हम कुछ सिंपल एग्जाम्पल्स लेते हैं सेंटेंसेस का, जहां पे हम देखते हैं कि आर्टिकल कहाँ पे है। जैसे कि I purchased a book yesterday, तो यहाँ पे आर्टिकल क्या है? ऑब्वियसली ए, ये हमारा आर्टिकल है।
ठीक है। और इसको हमने कहाँ प्लेस किया है? हमने इसको नाउन से पहले प्लेस किया है। बुक यहाँ पे एक नाउन है, ठीक है, तो यहाँ पे ए हमारा आर्टिकल है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। I went to her house to return the umbrella. यहाँ पे आर्टिकल क्या है? The obviously, और द को हमने किसके पहले प्लेस किया है? अम्ब्रेला, और अम्ब्रेला एक नाउन है यहाँ पे। तो इस तरह से आप देख रहे हैं एग्जाम्पल्स में कि अगर आप नोटिस करें कि Articles को जो है हम हमेशा नाउन से पहले जोड़ते हैं, ठीक है। अब एक और एग्जाम्पल लेते हैं। ये एक ऐसा एग्जाम्पल है जहाँ पे तीनों आर्टिकल तीन Articles हैं, जैसे कि the rich man gave an orange to the poor. तो यहाँ पे आर्टिकल एक द यहाँ पे है, एक एन यहाँ पे है और एक द यहाँ पे है। और अगर आप नोटिस करें ये द को हमने लगाया है रिच से पहले, यहाँ पे हमने नाउन इसको लगाया है ऑरेंज के पहले, ऑरेंज भी एक नाउन है, और यहाँ पे हमने लगाया है पुअर के पहले। पुअर यहाँ पे पुअर मैन की बात कर रहे हैं। उसी तरह से यहाँ पे जो द है वो रिच मैन से पहले लगाया गया है। मतलब आप सोच रहे होंगे कि रिच जो है वो तो एक एडजेक्टिव है, बट यहाँ पे जो द हमने लगाया है वो हमने रिच मैन के पहले लगाया है, जो कि जो कि एक अमीर आदमी की बात कर रहा है। तो बेसिकली वो आदमी जो है वो नाउन है। उसी तरह से जब हम पुअर की बात कर रहे हैं, हम पुअर मैन की बात कर रहे हैं, हम कहना चाह रहे हैं पुअर मैन को, तो इसीलिए उससे पहले हमने आर्टिकल लगाया है। लेकिन इस एग्जाम्पल में हमारे पास एक चैलेंज है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि हमें पता कैसे चलता है कि कहाँ पे कौन सा आर्टिकल लगाना है, क्योंकि हमारे पास तो तीन Articles हैं। क्या ऐसा है कि एक नाउन से पहले तीनों में से कोई सा भी उठा के लगा दो? ऑब्वियसली ऐसा नहीं है। इनके भी कुछ रूल्स हैं कि ए कोई स्पेसिफिक जगहों पे लगता है, एन भी कुछ स्पेसिफिक जगहों पे लगता है, और उसी तरह से द भी कुछ कुछ स्पेसिफिक जगहों पे यूज होता है। तो अब हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि कहाँ पे कौन सा आर्टिकल यूज होता है।
Thank you. Please visit exam fear dot com for free quality education. You can learn with a simple four-step learning process wherein you can watch video lessons, you can ask your questions, you can refer notes, and you can take a free online test. We have content for class six to twelve on physics, chemistry, mathematics and biology along with practical videos. So please subscribe to our channel for daily updates. Thank you.